Everyone, welcome to commerce lectures. I am neha. आज हम करेंगे class 11 business studies एंड आज का हमारा टॉपिक है advantages and disadvantages of departmental stores. Departmental stores के एग्जांपल हैं जैसे कि बिग बाजार। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके advantages, क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट है कन्वीनियंट शॉपिंग, यानी आराम से हम यहाँ शॉपिंग कर सकते हैं, ठीक है। हमें जगह जगह भटकने की ज़रूरत नहीं है, अलग अलग मार्केट्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमें कुछ खरीदना है एक ही रूफ के नीचे, छत के नीचे हमें बहुत सारे टाइप के गुड्स जो हैं अवेलेबल हो जाते हैं। तो हमारा टाइम, एनर्जी, एफर्ट्स कुछ भी वेस्ट नहीं होता है। अलग अलग मार्केट्स में जाके एक जगह से आराम से कोई भी गुड हम खरीद सकते हैं। नेक्स्ट है सेंट्रल लोकेशन, यानी ये जो गुड्स होते हैं, ये जो departmental stores होते हैं ये सेंट्रल प्लेसेस पे होते हैं, जैसे किसी बड़ी शॉपिंग मॉल पे या फेमस जगहों पे, ऐसी जगहों पे होते हैं जिससे कि कस्टमर्स जो है आसानी से यहाँ विजिट कर सकते हैं। ऐसे किसी गाँव वाँव में कहीं किसी दूर जगह पे ये नहीं बसे होते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट है economies of scale. Economies of scale का क्या मतलब है? अगर कोई भी चीज़, कोई भी बिजनेस हम बहुत बड़े लेवल पे कर रहे हैं, ठीक है, सो क्या होता है उसका कुछ हमें बेनिफिट मिलता है। सो ये departmental stores भी है जो है लार्ज स्केल पे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। सो इन्हें भी इकोनॉमीज ऑफ स्केल मिलता है। एग्जाम्पल पढ़ते हैं और क्लियर हो जाएगा। जैसे कि, कि departmental stores जब गुड्स खरीदते हैं तो बल्क में खरीदते हैं, यानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज में खरीदते हैं। ऐसे कोई दस बीस पैकेट नहीं खरीदते हैं, हज़ारों हज़ारों पैकेट्स खरीदते हैं किसी चीज़ के भी, कुछ भी खरीदना है इनको, ठीक है। सो अगर कोई भी चीज़ आपको पता है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खरीदोगे तो आपको डिस्काउंट मिलना ही मिलना है। तो ये डिस्काउंट एक तरह से क्या हुआ है आपका इकोनॉमीज ऑफ स्केल हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है आपका एलिमिनेशन ऑफ मिडल मैन। इसका क्या मतलब है कि departmental stores जो हैं वो डायरेक्ट गुड्स मैन्युफैक्चरर से खरीदते हैं, यानी जो कि गुड्स बनाते हैं उनसे खरीदते हैं, और बेचते किसको हैं, डायरेक्टली हम लोगों को, कस्टमर्स को बेचते हैं। तो बीच में कोई भी मिडल मैन नहीं आया ना, मिडल मैन एलिमिनेट हो गया, मतलब हट गया, और मिडल मैन का जो प्रॉफिट होता है वो भी हट गया। डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से खरीदा और डायरेक्टली वो कंज्यूमर या कस्टमर हम लोगों को बेच दिया। नेक्स्ट पॉइंट है आपका प्रोफेशनल मैनेजमेंट। इसका क्या मतलब है? देखो departmental stores होते हैं उनकी बहुत अच्छी फाइनेंशियल पोजीशन होती है, अच्छा खासा मोटा पैसा छापते हैं ये। सो इजीली ये लोग अफोर्ड कर सकते हैं कि एक अच्छा भला स्टाफ जो है हायर कर सके, स्किल्ड, यानी जिनके पास पहले से जो है बहुत नॉलेज है, बहुत टैलेंट है, बहुत एक्सपीरियंस है, कम्पिटेंट है, ऐसे लोगों को ये लोग नौकरी दे सकते हैं। और जब ऐसे लोग काम करेंगे तो काम में एफिशिएंसी आएगी, काम बहुत अच्छे तरीके से होगा। और काम का अच्छे तरीके से होने का क्या मतलब है, आपका कस्टमर सेटिस्फाइड होगा। तो मैनेजमेंट जो है प्रोफेशनल होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका सर्विसेज। ये departmental stores जो हैं बहुत सारी टाइप की सर्विसेज हमें प्रोवाइड करते हैं, यानी अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि फ्री होम डिलीवरी, अगर आपने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में गुड्स खरीदे हैं तो फ्री होम डिलीवरी की सर्विसेज देंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा बल्क में सामान खरीद रहे हो तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। और रेस्टोरेंट वगैरह की फैसिलिटीज़ होती है, रेस्ट रूम, वॉशरूम्स, इन ये सब फैसिलिटीज़ भी departmental stores में पाई जाती है।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एडवर्टाइजिंग। इसमें क्या है, अब जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर होते हैं, आपको पता है उनके पास बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं क्योंकि अच्छा खासा पैसा कमाते हैं ये। सो ये एडवर्टीजमेंट कैसे करते हैं, बहुत लार्ज स्केल पे करते हैं। जैसे बिग बाजार वगैरह आ, आपकी आपने ऐड देखी होगी, हॉटस्टार पे भी आती है, टीवी में भी आती है, या कोई ऐप खोलते हैं, कोई मूवी पिक्चर यूट्यूब कहीं पे भी खोलते हैं, कितनी सारी जगहें आती है ना। तो बहुत ज़्यादा जो है बड़े स्केल पे एडवर्टीजमेंट करते हैं, जिसकी वजह से इनकी सेल्स बहुत बढ़ जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जो है इनके स्टोर्स को विजिट करते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है disadvantages क्या है डिपार्टमेंटल स्टोर के। हर चीज़ के फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं। तो सबसे पहला नुकसान है high operating cost. Operating cost मतलब होती है बिजनेस को चलाने के लिए, बिजनेस को रन करने के लिए जो पैसा लगता है वो होती है ऑपरेटिंग कॉस्ट। सो यहाँ पे जो है ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत हाई है, बहुत ही ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि departmental stores बहुत ज़्यादा ही बड़े होते हैं, बहुत लार्ज स्केल पे ऑपरेट करते हैं, बड़े-बड़े होते हैं। तो जितना बड़ा बिजनेस होगा आपको पता है उतना ज़्यादा पैसा लगना है ना। और साथ में ये बहुत ज़्यादा पैसा जो है किसमें खर्च करते हैं, एडवर्टीजमेंट में बहुत पैसा खर्च करते हैं। विंडो डिस्प्ले आपने देखा होगा जो बहुत बड़े-बड़े मॉल्स होते हैं, बहुत बड़ी-बड़ी दुकानें होती हैं, उनमें बाहर शीशे वीशे लगा के, डम्मी वम्मी लगा के कितना खर्चा करा होता है ना गुड्स डिस्प्ले करने में। साथ में अपने शोरूम को इन्हें डेकोरेट भी करना है, ऐसे काला पीला शोरूम तो चलेगा नहीं ना, जो गंदा हो रखा है या उसमें सफाई नहीं है, अच्छे से पेंट नहीं है, है ना, वॉलपेपर वगैरह लगा के अच्छे से डेकोरेट करने में इनको बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। ने-, नेक्स्ट है आपका लैक ऑफ पर्सनल अटेंशन। अब देखो डिपार्टमेंटल स्टोर जो है उसका स्केल ऑफ ऑपरेशन बहुत बड़ा होता है, यानी बहुत बड़े-बड़े जो है ये इनमें डिपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो ऑनर जो है हर एक डिपार्टमेंट में, हर जगह कभी शूज़ बेचने जा रहा है पता लग रहा है वो, कभी शर्ट ब-, बेचने जा रहा है, ऐसा तो कुछ कर नहीं सकता कि पर्सनली हर एक कस्टमर को अटेंड करेगा, क्योंकि एक बारी में हजारों कस्टमर जो है अटेंड करते हैं इन शोरूम्स में। सो, वो क्या करता है, सैलरीड स्टाफ यानी कुछ लोगों को सैलरी पे रख लेता है और ये लोग जो हैं जितने भी कस्टमर्स आते हैं उनको अटेंड करते हैं। इसलिए पर्सनली जो है ऑनर जो है कस्टमर्स के साथ कांटेक्ट में नहीं आता है, बल्कि इसका स्टाफ कांटेक्ट में आता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका हाई प्राइस। अब देखो ये डिपार्टमेंटल स्टोर होते हैं, मैंने बताया अभी पीछे फर्स्ट पॉइंट पे इनकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, यानी इतने बड़े-बड़े बिजनेस है तो बिजनेस को चलाने के लिए बहुत मोटा पैसा चाहिए। अब मोटा पैसा जब चाहिए तो मोटा पैसा आएगा कहाँ से, जब हम प्राइस चार्ज क्या करेंगे बहुत हाई, यानी बहुत महँगे प्रोडक्ट्स बेचेंगे तब जाके ये कॉस्ट कवर होगी, है ना। तो यहाँ पे प्राइस जो है बहुत हाई होता है। स्मॉल शॉप के क-, से अगर आप कंपेयर करोगे, अगर एक ही शर्ट जो आपने छोटी सी दुकान से ली है 500-600 रुपए की, तो वही सेम शर्ट हो सकता है इन डिपार्टमेंटल स्टोर में 1200-1300 की मिल रही हो। सो इसलिए यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, रिच पीपल ही इन्हें अफोर्ड कर पाते हैं। घूमने तो सब लोग जाते हैं, चाहे रिच हो चाहे पुअर हो, लेकिन जो शॉपिंग मेन करते हैं वो, वो लोग करते हैं, हायर इनकम ग्रुप वाले लोग करते हैं। एक और डिसएडवांटेज है इसका, not located in residential colonies, यानी जो लोकल एरिया होते हैं, हमारी लोकेलिटी होती है, ये वहाँ पे सिचुएटेड नहीं होते हैं, वहाँ से बहुत डिस्टेंस पे कहीं मेन मार्केट में जाके जो है ये लोकेटेड होते हैं, ठीक है। आपने कभी देखा घर के आसपास गली में ही बिग बाजार खुल रहे हैं ऐसे, है ना, नहीं ना।
सो, लोगों को, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ट्रेवल करना इतना पसंद नहीं करते हैं कि छोड़ो ना यार, एक शर्ट लेनी है, एक जीन्स लेनी है, घर का राशन लेना है, कौन इतनी दूर जाएगा, इतना ट्रेवल करेगा, है ना, अपने आसपास की दुकान से ले लेते हैं। तो ये काफ़ी बड़ा बेनिफिट है जो है, डिसएडवांटेज है कि ये काफ़ी दूर होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ह्यूज कैपिटल, यानी अगर आप एक डिपार्टमेंटल स्टोर सेटअप करना चाहते हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा कैपिटल लगेगी, बहुत ज़्यादा ऑपरेटिंग कॉस्ट लगेगी, मतलब बहुत मोटा पैसा आपको चाहिए अगर आप एक डिपार्टमेंटल स्टोर स्टार्ट करना चाहते हैं। सो कुछ ही ऐसे बिजनेसमैन हैं जो अच्छा खासा कमाते हैं, फाइनेंशियली बहुत अच्छे हैं, वही अफोर्ड कर पाते हैं कि वो एक डिपार्टमेंटल स्टोर को चला पाएँ। नेक्स्ट पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है डिफिकल्टी इन ऑपरेशन। इसको ऑपरेट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? देखो, हमने पढ़ा डिपार्टमेंटल स्टोर स्टार्टिंग में जो अपनी फर्स्ट वीडियो करी थी उसमें हमने देखा था कि इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, छोटे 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 डिपार्टमेंट्स होते हैं, और इतने सारे डिपार्टमेंट्स, इतने सारे सेक्शंस को सुपरवाइज करना, कंट्रोलिंग करना, मैनेज करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है कि इन सब में कोऑर्डिनेशन लाया जाए, तो इसलिए इनको संभालना जो है बहुत डिफिकल्ट है। इसके साथ ये वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.